Hello everyone, welcome to zaika mazedaar. आज हमने बनाया है बहुत ही मज़ेदार सा चिकन अंगारा। देखने में जितना अच्छा लग रहा है, बना भी उतना ही मज़े का है। और इसकी इस तरह से प्रेजेंटेशन करने से ये डिश आपकी जो है शो स्टॉपर बन जाएगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलें बनाते हैं मज़ेदार सा चिकन अंगारा। तो सबसे पहले मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ एक मिक्सिंग बोल में मैंने लिया है एक कप दही, गाढ़ा दही है। इसको थोड़ा सा विस्क कर लेते हैं, थोड़ा सा फेंट लेंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर लीजिएगा। और यहाँ पे डाल रही हूँ मैं वन टीस्पून भर की कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और साथ में थोड़ा सा चुटकी भर खाने का रंग है, लाल रंग डाल रही हूँ ताकि कलर चिकन का बिल्कुल अच्छा लगे, क्योंकि चिकन अंगारा है तो कलर बहुत ब्राइट होना चाहिए। तो इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये पहला मैरिनेशन का स्टेप स्टार्ट हो गया है। इसमें मैं डाल दूँगी एक किलो चिकन, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके और छन्नी में डाल दिया था, ड्रेन कर लिया इसका इसका एक्सेस वाटर। तो ये हम मैं इसमें चिकन अच्छे से मिक्स कर दूँगी मसाले में। तो ये मैरिनेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। इसे पंद्रह मिनट के लिए हम मैरिनेट करेंगे। इसके बाद मैं एक मसाला बना रही हूँ, वो प्रिपेयर कर लेते हैं, वो भी फिर हम इस मैरिनेशन में मिक्स कर लेंगे। तो एक बहुत ही मज़ेदार सा खुशबूदार सा मसाला बना लेते हैं। तो ये पैन मैंने गरम कर लिया है और फ्लेम स्लो है। इसमें हम डाल देंगे थ्री टीस्पून धनिया, साबुत धनिया, दो टीस्पून ज़ीरा है साबुत, और ये चार सूखी लाल मिर्च हैं। मिर्च आप अपनी टेस्ट के हिसाब से कम बढ़ती कर लीजिएगा, क्योंकि हमने मैरिनेशन में कश्मीरी मिर्च डाली है तो तीखा इन्हीं सूखी लाल मिर्चों से आना है। इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए भून लेते हैं। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे दालचीनी, हरी इलायची है और लौंग ले लग, ले रखी है मैंने, और थोड़ी सी काली मिर्च, इसको भी डाल देंगे साथ में। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से स्लो फ्लेम पे अच्छे से इसको भून लेंगे ताकि इसमें से बहुत अच्छा सा खुशबूदार मज़े का मज़ेदार खुशबू इसमें से आने लगे। और दो से तीन मिनट भूनने के बाद मसाले में से जब बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी तो इसका एक बारीक पाउडर बना लेंगे और ये हमारा मैरिनेशन के लिए मसाला तैयार हो जाएगा। तो ये मसाला मैंने पीस लिया है, अच्छे से बारीक कर लिया है। इस सारे मसाले को हम चिकन में मिला देंगे। तो ये हमारा मैरिनेशन इस तरह से चिकन का पूरा हो जाएगा। अब आपकी मर्ज़ी है, जितना टाइम आपके पास है उस हिसाब से आप चिकन को मैरिनेट कर लीजिए। मैं यहाँ दो घंटे के लिए रख रही हूँ। आपके पास टाइम ज़्यादा है तो तीन से चार घंटे रख लीजिए, और और ज़्यादा टाइम है तो फिर आप रात भर के लिए इसे मैरिनेट कर सकते हैं। तो दो घंटे हो चुके हैं, आगे का स्टेप देख लेते हैं। यहाँ मैंने दो लार्ज टमाटर लिए हुए हैं और दो मीडियम प्याज। इन दोनों का हमें एक बारीक पेस्ट बनाना है, उसको पेस्ट बना के हम साइड में रख लेते हैं। एक पॉट ले लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है थ्री फोर्थ कप ऑयल और इसमें एक छोटी सी प्याज मैंने अच्छे से बारीक स्लाइस करके उसको फ्राई कर ली है। और जब प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो इसके अंदर हम डाल देंगे भर के दो टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भी अच्छे से भून लेते हैं।
और थर्टी सेकेंड्स के बाद जो है लहसुन अदरक जब अच्छे से भुन जाएगा तो इसके अंदर जो चिकन मैरिनेट किया था वो इसके अंदर डाल देंगे। इस टाइम पे फ्लेम हाई रखेंगे क्योंकि हमें चिकन को फ्राई करना है तेल में। तो ये सारा चिकन मैं डाल दूँगी इसके अंदर और चिकन को अच्छे से तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे इसको हम भूनेंगे। बहुत मज़े की ये डिश बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि अगर आपने बनाई तो ये आपको कैसी लगी। बहुत ही खूबसूरत इसका कलर निकल के आता है और टेस्ट में भी बहुत मज़े का बनता है। तो ये चिकन अच्छे से फ्राई हो गया है। इसके बाद अब हम इसके अंदर जो हमने प्याज और टमाटर का पेस्ट बना के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। अभी तक फ्लेम हाई पे थी क्योंकि हमें चिकन का एक्सेस पानी सुखाना था और अभी भी हम हाई पे ही रखेंगे क्योंकि प्याज और टमाटर में भी काफ़ी पानी निकलेगा। और जब मसाले का थोड़ा पानी कम हो जाएगा तब हम इसको तकरीबन बीस मिनट के लिए इसको ढक के हम इसे कुक करेंगे पूरा चिकन को गल जाने तक। तो ये मैंने ढक दिया है और 20 मिनट बाद आ, मैंने इसको देखा है। बीच में मैंने दो से तीन बार चम्मच चलाया था ताकि चिकन नीचे लगे नहीं। और ये 20 मिनट बाद बिल्कुल चिकन परफेक्टली डन हो चुका है। देखिए और कितना प्यारा कलर निकल के आया है। तो इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे अच्छे से। थोड़ी सी क्रीमीनेस बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ बस दो टेबलस्पून क्रीम। आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिला देंगे। इससे जो है चिकन का फ्लेवर बहुत इन्हांस हो जाएगा। और जब क्रीम इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो इसको हम फिर से पाँच मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ऑयल जो है सरफेस पे आ जाए। चलें, पाँच मिनट हो चुके हैं। अब बारी आती है चिकन में अंगारे की स्मेल, कोयले की स्मेल देने के लिए। तो यहाँ मैंने एल्युमिनियम की कटोरी बना ली है। इसमें मैं जलता हुआ कोयला रख के इस पर हाफ़ टी स्पून ऑयल डाल के इसको ढक दूँगी। और मैं यहाँ इसको पाँच से छः मिनट इसको ढक कवर करूँगी। अगर आपको कोयले की स्मेल ज़्यादा पसंद है तो आप इसे दस से पंद्रह मिनट भी ढक सकते हैं। तो दस मिनट बाद मैं इसको डिश आउट करती हूँ। तो ये लीजिए, हमारा बहुत ही मज़ेदार चिकन अंगारा बन के तैयार है। बस जब आप इसको सर्व करें तो ऐसे ऐसी प्याज का एक गोल स्लाइस रखिए, उसके ऊपर कोयला रखें और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल के वापस से इसका धुआं निकालें और इस तरह से आप अपने मेहमानों के आगे सर्व करेंगे तो ये तो बिल्कुल डिश शो स्टॉपर बन जाएगी आपकी। और टेस्ट में भी ये बहुत ही मज़े का बनता है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचें। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar.